नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं आपके साथ तनिषा अरोड़ा। पाकिस्तान में चार बच्चों के साथ अपने प्रेमी से मिलने भारत आई seema ghulam haider को लेकर रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। जांच में पता चला कि seema haider पाकिस्तान से नेपाल के रास्ते से भारत आई थी। जैसे ही जांच पूरी हुई तो यूपी पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया और कई घंटों तक पूछताछ की। ससुर का बयान सामने आया है। उन्होंने सीमा के भारत जाने के फैसले को गलत मानते हुए सरकार से उसे पाकिस्तान वापस लाने की गुहार लगाई है। दरअसल एक निजी मीडिया चैनल की टीम seema haider के ससुराल पाकिस्तान पहुंची, जहां उन्होंने सीमा के ससुर और गांव वालों से बातचीत की। मीडिया चैनल के दौरान पता चला कि seema haider ससुराल पाकिस्तान के सिंध के जकोबाबाद के गांव में है, जिसका नाम है लाल खान जकानी है। ये गांव शहर से करीब 60 किलोमीटर की दूरी पर है। seema haider के ससुर ने बताया कि सीमा और परिवार वालों के बीच संबंध अच्छे नहीं थे, लेकिन पिछले 9 वर्षों से एक से दो बार जकोबाबाद ससुराल आई। वहीं सोशल मीडिया में सामने आया तमाम वीडियोस को लेकर उनका कहना है कि हमें उनके डांस या अन्य वायरल हो रहे वीडियोस के बारे में कोई जानकारी नहीं है। उन्होंने पाकिस्तान और भारत दोनों देशों की सरकार से अपील की और कहा कि सीमा और बच्चों को पाकिस्तान वापस भेज दे, वह हमारे पोते पोतियों का भविष्य अकेले तय नहीं कर सकती है। वहीं गांव के लोगों ने सीमा के भारत जाने पर नाराजगी जताई है। आज की खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरें जानने के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ।